ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों 15 मई 2021 यानी कि शनिवार के दिन Vinayaki chaturthi है और आज की इस वीडियो में मैं आपको सुनाने वाली हूँ Vinayaki chaturthi की कथा। माना जाता है कि चंद्र देवता की पूजा के बिना Vinayaki chaturthi की पूजा अधूरी होती है। इसलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको चंद्रोदय और चंद्रास्त का समय भी बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको सुनाऊंगी इस दिन सुनी जाने वाली व्रत कथा। आज के दिन इस कथा को सुनने और सुनाने वाले दोनों पर ही भगवान गणेश की कृपा बनी रहती है। विघ्नहर्ता गणेश उनके सभी विघ्नों को, उनके सभी दुखों को दूर करते हैं, उन्हें हर तरह की बीमारियों से भी मुक्ति दिलाते हैं। आइए दोस्तों, सुनते हैं Vinayaki chaturthi की यह कथा। विनायक महाराज भोजन प्रेमी हैं और यह कथा जुड़ी है उनके भोजन प्रेम से। पौराणिक कथा के अनुसार बात उस समय की है जब कुबेर देवता के पास स्वर्ण का अक्षत भंडार हो चुका था और अपने स्वर्ण भंडार से गदगद कुबेर ने सोने की लंका का निर्माण भी करा दिया। और जैसा कि स्वाभाविक है, सोने की लंका बनवाने के बाद अपने ऐश्वर्य का प्रदर्शन करने के लिए कुबेर देवता का मन बेचैन होने लगा। उन्होंने अपने वैभव का प्रदर्शन करने के लिए एक भव्य भोज का आयोजन करवाया, जिसमें देवता भी शामिल हुए। चारों ओर कुबेर की धन संपदा और ऐश्वर्य के चर्चे होने लगे। इसके बाद भी जब उनका गर्वित मन संतुष्ट नहीं हो पाया, तब उन्होंने सोचा क्यों ना अपने ऐश्वर्य और वैभव का प्रदर्शन परमात्मा के समक्ष भी किया जाए। इसलिए कुबेर देवता ने पहले भगवान विष्णु को आमंत्रित करने के बारे में सोचा। इसी के साथ उन्हें याद आया कि विष्णु जी तो धन की साक्षात स्वरूप मां लक्ष्मी जी के अधिपति हैं, उनके सामने तो उसका वैभव कहीं ठहर ही नहीं पाएगा। इसके बाद कुबेर ने ब्रह्मा जी को बुलाने का सोचा, पर वो ठहरे ज्ञानी। उनका संबंध केवल ज्ञान और शास्त्रों से था, धन संपदा से तो उनका कुछ लेना देना ही नहीं था और ना ही उन पर उसका कोई भी प्रभाव पड़ने वाला था। इसके बाद भोले भंडारी भगवान शिव को याद कर कुबेर देवता आनंद से सराबोर हो गए। उन्होंने सोचा कि एक व्याघ्र चर्म धारण करने वाले, खुले पहाड़ों में रहने वाले शिव जब उसकी लंका को देखेंगे तब उनकी आंखें चौंधिया जाएंगी। ऐसा सोचकर कुबेर ने तुरंत ही भगवान भोलेनाथ को आमंत्रित करने का सोचा और उन्हें आमंत्रण देने के लिए चल पड़े। और जब कुबेर शिव जी को आमंत्रित करने के लिए कैलाश पर्वत पर पहुंचे, तब उस समय शिव जी ध्यान मग्न अवस्था में बैठे हुए थे। अब कुबेर उनके जागने की प्रतीक्षा करने लगे।
शिव जी जब ध्यान से उठे तो कुबेर को देखते ही उनके मन का भाव भी जान गए और कुबेर की नादानी पर मन ही मन मुस्कुरा उठे। कुबेर ये समझ ही नहीं पाए कि जिसे कण कण का भान है, वह उनका मन भी पढ़ सकता है। उन्होंने शिवजी से कहा कि हे भगवान, मैंने एक छोटा सा घर बनवाया है और मेरी इच्छा है कि आप मेरे घर को अपनी चरण धूलि से पवित्र कर पाएँ। कृपया मेरे घर पर भोजन का निमंत्रण स्वीकार करें। भगवान शिव ने उन्हें बधाई देते हुए कहा कि अभी तो मैं नहीं आ सकूँगा, लेकिन मेरा पुत्र गणेश आपका निमंत्रण अवश्य स्वीकार करेगा। गणेश जी उस समय किशोरावस्था में थे। कुबेर ने सोचा, पिता ना सही, बेटा ही सही, मेरा ऐश्वर्य देखकर अपने घर में कुछ तो चर्चा करेगा। इस तरह दूसरे दिन सही समय पर गणेश जी अपने वाहन मूषक पर विराजमान होकर कुबेर के यहाँ उपस्थित हो गए। कुबेर ने उनका स्वागत कर लंका दर्शन का प्रस्ताव रखा, लेकिन वह भूल गया कि गणेश जी तो भोजन प्रेमी हैं। गणेश जी ने कहा, मैं तो भोजन करने यहाँ आया हूँ, आपकी लंका देखने बिल्कुल भी नहीं आया। भोजन लगवा दीजिए, मुझे भूख लगी है। मन महसूस कर कुबेर जी ने भोजन लगवा दिया, लेकिन गणेश जी की भूख का अंदाजा उसे बिल्कुल भी नहीं था। गणेश जी ने कुबेर के घर का सारा भोजन पलक झपकते ही साफ कर दिया और अधिक मात्रा में भोजन लाने के लिए भी कहा। और तब कुबेर ने अपने महल के समस्त सेवकों को भोजन बनाने और परोसने में लगा दिया, पर गणेश जी की भूख तो खत्म ही नहीं हुई। वास्तविकता यह थी कि गणेश जी का पेट मां पार्वती के हाथ से एक और खाना खाकर ही भरता था और यहाँ पर मां के अभाव में उन्हें पेट भरने का आभास ही नहीं हो पा रहा था। आखिरकार थक हार कर कुबेर ने हाथ जोड़कर माफी मांग ली और भोजन परोसने में अपनी असमर्थता भी जता दी। गणेश जी बहुत नाराज हुए और बोले कि तुम तो एक व्यक्ति को भरपेट भोजन तक नहीं करा सकते, फिर तुम्हारे इस धन, ऐश्वर्य और सोने की लंका का क्या मोल है भला? पहले भोजन की व्यवस्था तो कर लेते, फिर निमंत्रण दे देते। गणेश जी के ऐसे वचन सुनकर कुबेर शर्म से पानी पानी हो गए। उधर कैलाश पर्वत पर ध्यान मग्न शिवजी ने इस पूरे प्रकरण का भरपूर आनंद लिया। दोस्तों, यह थी विनायक चतुर्थी की कथा। आप जानते हैं Vinayaki chaturthi कब से लेकर कब तक रहने वाली है और इसके साथ ही चंद्रोदय और चंद्रास्त के समय के बारे में। दोस्तों, चतुर्थी तिथि प्रारंभ हो रही है 15 मई शनिवार की सुबह आठ बजकर एक मिनट से और यह तिथि समाप्त हो रही है 16 मई रविवार की सुबह दस बजकर एक मिनट पर।
इसके साथ ही 15 मई को चंद्रोदय का समय रहेगा आठ बजकर दस मिनट पर और चंद्रास्त का समय रहेगा दस बजकर तेरह मिनट पर। दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ बहुत ही सरल और आसान सा उपाय जिसे Vinayaki chaturthi के दिन जरूर करना चाहिए। कहा जाता है कि आज के दिन इस उपाय को करने से विनायक महाराज की कृपा बनी रहती है और जिस भी इच्छा की पूर्ति के लिए आज के दिन आप विनायक महाराज की पूजा कर रहे हैं या व्रत रख रहे हैं, आपकी वह इच्छा भी जरूर पूरी होगी। दोस्तों, यह उपाय एकदम सरल है। सुबह की पूजा करते समय आपको इस उपाय को करना है और इस उपाय को करने के लिए आपको सात मुट्ठी साबुत हरी मूंग चाहिए। एक एक मुट्ठी दाल आप भगवान गणेश के चरणों में अर्पित करते रहें और इस मंत्र का जाप करते रहें, ओम गंग गणपते नमः। इसके बाद जब आपकी सुबह की पूजा संपन्न हो जाए तब आप इस दाल को उठाकर किसी गाय को खिला दीजिए। याद रखना है, इस उपाय को करते समय आपको पीले रंग के वस्त्र पहनकर ही पूजा करनी है। दोस्तों, अगर आज के दिन आप इस उपाय को कर लेते हैं तो आपकी मनोकामना विनायक महाराज जरूर पूरी करेंगे। दोस्तों, यह थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। अगर आज की यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करने के साथ ही कमेंट बॉक्स में गणेश भगवान की जय लिखकर मुझे जरूर बताइएगा कि आज की यह वीडियो आपको कैसी लगी। दोस्तों, अपनी अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगी मोहिनी एकादशी की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। इसके साथ ही आपको बताऊंगी पूजा विधि और इस दिन सुनी जाने वाली व्रत कथा के बारे में। अगर आप भी इस बारे में जानना चाहें तो मेरी अगली वीडियो का इंतजार जरूर कीजिएगा।